जंगल की जिंदगी बड़ी खतनाख होती है हफ्तों हो गए यहां खेमा डाले हुए सिपाही भी तंग आ गए है यह वजीर अली आदमी है या भूत हाथी नहीं लगता उसके अफसाने सुनके तो रॉबिन होट के काना में याद आ जाते है अंग्रेजों के खिलाब उसके दिल में इसकदर नफरत है कोई पांच महीने हुकूमत की होगी मगर इस पांच महीने में अवद के दरबार को अंग्रेजी असर से बिलकुल पाक कर देने में तकरीबन काम्याब हो गया था करनल काजिंग से सादत अली कौन है समशद दौला का भाई है वजीर अली का और उसका दुश्मिन असल में नवब असर्फद दौला को यहां के यहां लगके की कोई उम्मीद नहीं थी वजीर अली की पैदाइश को सादत अली ने अपनी मौत खयाल किया मगर सादत अली को अवद के तक पर बिठाने में क्या मसलिहत थी सादत अली हमारा दोस्त है और बहुत एश बसंद आदमी है इसलिए हमें अपनी आदी मौम की मौमलिकत दे दी और दस लाख रुपे नगर अब वो भी मज़े करता है और हम भी सुना है ये वजीर अली अफगानिस्तान के बाच़ साह-ई-जमा को हिंदुस्तान पर हमला र्ने की डावट दे रहा है अफगानिस्तान को हमले की डावट सबसे पहले अशल में टीपो सुल्तान ने वी थी फिर वजीर अली ने भी उसे दिल्ले बुलाया और फिर शम्षुद दौला ने भी कौन शम्षुद दौला नवाब बंगाल का निश्वती भाई बहुत ही खतनाक आदमी है इसका तो मतलब ये हुआ कि कंपनी के खिलाफ सारे हिंदुस्तान में एक लहर दौई गई है जी हाँ और अगर ये काम्याब हो गई तो बकसर और पलासे के कारणा में धरे रह जाएंगे और कंपनी को जो कुछ लॉज प्लाइब के हाथों हासिल कर चुकी है लॉज वेल्सली के हाथों सब खो बैठेगी वजीर अली की आजारी बहुत खतनाक है हमें किसी न किसी तरह इस सक्ष को किरफ़तार कर ही लेना चाहिए पूरी एक वाज लिए उसका पीछा कर रहा हूँ और बर्सों से वो हमारी आँखों में दूल जोक रहा है और इहीं जंगलों में फिर रहा है और हाथ नहीं आता उसके साथ चंद जावाज है मुठी बर आदमी मगर ये दंखम है सुना है वजीर अली चादी तो से भी बहुत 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 वजीर अली कंपनी के वकील के पास गया जो बनारस में ही रहता था और उससे शिकायद की कि गवर्ने जनरल उसे कलकत्ता क्यों भेज रहे हैं। वकील ने शिकायद की परवनाहिक की उल्टा उसे बुरा भरा सुना दिया। वजीर अली के तो दिल में यू भी अंग्रेजों के खिलाफ नफरत कूट कूट कर भरी है। उससे खंचह से वकील का काम तमाम कर दिया। और भाग गया। अपने जानिसारों समेट आजमकर की तरफ भाग गया। आजमकर के हुगममरानों ने उन लोगों को अपनी हिफाज़त में घागरा तक पहुँचा दिया। अब ये कारवा इन जंगलों में कई साल से भटक रहा है। मगर वजीर अली की स्कीम क्या है। वजीर अली की स्कीम ये है कि किसी तरह नेपाल पहुँचाए अपकानी हमले का इतजार करें अपनी ताकट बढ़ाएं सादत अली को उसके पच से हटा कर खुद आवद पर कबज़त करें और अंग्रेजों को हिंदुस्तान से नेपाल दें। नेपाल पहुचना तो कोई ऐसा मुश्किल नहीं, मुनकित है कि पहुच गया हो। गड़ तो ऐसे उज रही है जैसे कि पूरा एक काफिरा चला आ रहा हो, मगर मुझे तो एक ही सवार नजर आता है। हाँ, एक ही सवार है, तरपत गोला दोलाए चला आ रहा है। और सीधी हमारी तरफ आता मालूम होता है। सिपाईों से कहो इस सवार पर नजर रखे कि ये किस तरफ जा रहा है सुभे की कोई गुनजाइश ही नहीं तेजी से इसी करफ आ रहा है मुझे करना से मिलना है बहुत खूब जी हुजूर सवार आपसे मिलना चाहता है भेज दो वजीर अली का कोई आदमी होगा हमसे मिलकर उसे गिरफदार करवाना चाहता होगा खामोश रहो तनहाई तनहाई सहब यहां कोई गेर आदमी नहीं आप राजे दिल कह दे दीवार हमकोश दारत तनहाई आपने इस मकाम पर क्यों खेमा डाला है कमपनी का हुपम है कि वजीर अली को गिरफदार किया जाए लेकिन इतना लाज़ लाशकर क्या माई में गिरफदारी में मदद देने के लिए वजीर अली की गिरफदारी बहुत मुश्किल है साहब क्यों वो एक जाबा सिपाही है मैंने भी यह सुन रखा है आप क्या चाहते हैं चंद कार्टूस किस लिए वजीर अली को गिरफदार करने के लिए ये लो दस कार्टूस शुक्रिया आपका नाम वजीर अली आपने मुझे कार्टूस दिये इसलिए आपकी जान बखशी करता हूँ कौन था? एक जाबा सिपाही